Hello friends, है इस प्रोडम को solve करते हैं Question क्या कहते है, the least value there should be subtracted from the number 32146 to make it a perfect square क्या कह रहा है कि जो least value इन चारो options में से कौन सी least value है जो हम 32146 में से subtract कर दे है ताकि वो perfect square बन जा है तो 32,000 के आस पास का जो perfect square है 32,146 का वो एक तो होता है 180 का square 180 का square क्या होता है 32,400 होता है इसी तरीके से 179 का भी आप square जब आप देखेंगे तो 32,041 होता है 179 का square होता है और आप यहाँ पर देख पाएंगे कि जो question में हमें दिया है 32,146 इन दोनों के बीच का जो difference है आती है 32,041 जो क्या है perfect square है किसका 179 का गऌन की का पस्ट आपको applied पहाँ झाथज़ में हाँ से berपकर बाद़ में है झालब नोक भतनों में है झालब तक कि ए시죠 झालब झालब da दोनों की आपको पकोवड़Bay कि उनापको में हमाहे जोग